Mussoorie mall road स्थित रोपवे पर आपदा की स्थितियों से निपटने के लिए मॉक ड्रिल किया गया, जिसमें फंसे चार यात्रियों को सकुशल बाहर निकाल लिया गया। हर वर्ष सभी संबंधित विभागों की ओर से मॉक ड्रिल के माध्यम से फंसे यात्रियों को निकाला जाता है। प्राकृतिक और मानव जनित आपदा से निपटने के लिए संबंधित विभागों की तैयारी परखने के लिए मॉक ड्रिल किया जाता है, ताकि आपदा के समय सभी को सकुशल निकाला जा सके।
जी बिल्कुल, जो है आपदा के दृष्टिगत और यात्री सीज़न के जो हमारी चीज़ें हैं व्यवस्थाओं को टेस्ट करने के लिए, क्योंकि गनहिल रोपवे जो है एक बहुत इम्पोर्टेंट टूरिस्ट जो है यहाँ पर एक्टिविटी है, यात्रियों के लिए एक बहुत अच्छा संसाधन है हमारे यहाँ पर। और तो उसकी व्यवस्थाओं को टेस्ट करने के लिए और यदि आपदा के समय किसी कारणवश जो है ये रोपवे बंद हो जाती है तो यात्रियाँ जो फंस गए हैं उनका रेस्क्यू किस तरीके से किया जाए, इस सिनेरियो को रिहर्स करने के लिए मॉक ड्रिल आज जो है की गई है। इसमें हमारी एन डी आर एफ जो है, एस डी आर एफ है, हमारा fire department, I T B P, स्वास्थ्य विभाग, पी डब्ल्यू डी और पुलिस प्रशासन की टीमों ने मिलकर इस पूरी मॉक ड्रिल को अंजाम दिया गया है। और इसमें तमाम किस्म के सिनेरियो को रिहर्स किया गया। किसी कारण से अगर रोपवे बंद हो जाती है तो ऊपर गनहिल वाले हिस्से में जो है एस डी आर एफ ने सबसे पहले जो है यात्रियों को रेस्क्यू करके उसकी रिहर्सल की, सफलतापूर्वक रेस्क्यू किया गया और वहाँ से एम्बुलेंस में फर्स्ट एड देने के बाद में हॉस्पिटल तक शिफ्ट किया गया। कितना समय लगता है यहाँ से लेकर हॉस्पिटल में, पीक सीज़न में भी अगर टूरिस्ट फंस जाता है या पेशेंट फंसता है एम्बुलेंस को लेके जाने में, इन सारी टाइमलाइंस को भी स्टडी किया गया। इसी क्रम में जब है नीचे वाली साइड में झूला घर से जब अगर रोपवे किसी कारण से बंद हो जा रही है और वहाँ स्टक हो जा रहे हैं तो एन डी आर एफ और I T B P की टीमों ने जो है रिहर्स किया और मॉक ड्रिल को अंजाम देते हुए यात्रियों को रेस्क्यू करके उनको सफलतापूर्वक नीचे लेकर आए गए। बिल्कुल हमारे लिए ये लर्निंग कर्व भी है। हमने इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए यात्री सीज़न में इस ड्रिल को कराया ताकि हम समझ पाएँ कि जब पीक ट्रैफिक होता है, जब जाम की परिस्थितियाँ होती है, तब भी हमें कितना समय लग रहा है। हमें इससे एक चीज़ समझ में आई है कि ग्रीन कॉरिडोर एस्टेब्लिश करना आवश्यक है मसूरी में यदि किसी आपदा के विषय, और ये पुलिस और प्रशासन समन्वय करके इस बारे में अग्रिम कार्रवाई ज़रूर करेंगे। जी बिल्कुल, ये एक संदेश भी है कि हमारी एजेंसियाँ, जितनी भी एजेंसीज़ हैं हमारी, सब में एक बहुत अच्छा समन्वय है, कोऑर्डिनेशन है, सभी एजेंसीज़ मिलजुल के काम करती हैं। और मैं इसी क्रम में विशेष धन्यवाद देना चाहूँगा जितनी भी एजेंसीज हमारे यहाँ पर हैं उपस्थित, एस डी आर एफ हो, एन डी आर एफ हो, I T B P हो, फायर डिपार्टमेंट हो, पुलिस प्रशासन की टीमें हो, स्वास्थ्य विभाग की टीमें हो, जितनी भी एजेंसीज़ ने यहाँ पर जो है पार्टिसिपेट किया है, इस मॉक ड्रिल को सफलतापूर्वक अंजाम दिया है, मैं सभी का धन्यवाद दूंगा।
मसूरी मॉल रोड स्थित रोपवे पर मॉक ड्रिल की गई, जिसमें N D R F, S D R F, police, fire, home guard, one विभाग, नगर पालिका, स्वास्थ्य विभाग, जल संस्थान, विद्युत विभाग, लोक निर्माण विभाग के अधिकारी शामिल हुए। इसके साथ ही आपदा के समय उपयोग में आने वाले उपकरणों का भी प्रयोग किया गया। वहीं रोपवे के सुरक्षा प्रबंधन को भी परखा गया।
मेरा नाम लक्ष्मी रावत है, मैं एस डी आर एफ से हूँ। हमें सूचना मिली थी कि ट्रॉली में कुछ विक्टिम है, वो फंस गए हैं, तो फिर हमारे द्वारा उनको निकाला गया ट्रॉली से सकुशल, बाकी बाहर निकाल के उनको हॉस्पिटल पहुँचाया गया। उनको कुछ नहीं, यही सूचना मिली थी कि वहाँ रोपवे में कुछ व्यक्ति फंस गए हैं, तो उन्हें रोप के माध्यम से पुली बांध कर निकाला गया।
यात्रा सीजन और पर्यटन सीजन के दौरान आपदा के समय संबंधित विभाग जान माल की सुरक्षा के लिए किए गए उपाय को भी परखा जाता है। अजय पंत ने बताया कि उनकी ओर से हर वर्ष रोपवे और आपदा प्रभावित क्षेत्रों में मॉक ड्रिल किया जाता है। रोपवे संचालक अमित बंगवाल ने कहा कि रोपवे में सुरक्षा के सारे इंतजाम किए गए हैं। किसी भी आपदा के समय रोपवे और स्थानीय प्रशासन यात्रियों को सकुशल निकालने के लिए तैयार रहते हैं।
आ, मेरा नाम है अजय पंत, सहायक सेनानी पंद्रहवीं एन डी आर एफ। जैसे एन डी आर एफ द्वारा जो प्रशासन के साथ मिलकर जहाँ भी हमारे रोपवे हैं वहाँ पर हर वर्ष जो है इस प्रकार की एक्सरसाइज का आयोजन किया जाता है, ताकि कभी भी इस प्रकार की दुर्घटना हो तो वहाँ पर जो है हम समय से पहुँचकर और विक्टिम जो भी अगर स्टक हैं कहीं पर रोपवे में, उनको वहाँ पे सकुशल जो है निकाल सकें।
कितने विक्टिम्स?
यहाँ आज जो हमारे सिनेरियो किया गया था उसमें हमने चार विक्टिम जो है इसमें दर्शाए गए थे। चारों विक्टिम को S D R F, N D R F व हमारे जो भी पुलिसकर्मी हैं उनकी सहायता से जो सकुशल वहाँ पे निकाल लिया गया।
कहीं ना कहीं राज्य में।
आप देख रहे हैं अभी चारधाम यात्रा चल रही है तो जगह जगह पर हमारा S D R F, N D R F सभी की जो है टीमें तैनात हैं। इवन केदारनाथ जी हो गया, उत्तरकाशी हो गया, प्लस आपका जो है गंगोत्री वाला जो एरिया है, सभी जगह पर जो है हमारी S D R F plus N D R F जो है यहाँ पे तैनात है।
आ, इसमें देखो मेन टेक्निकल जो टीमें थी उसमें S D R F, N D R F, fire और I T B P थी और रोपवे का स्टाफ था, जिसमें इन्होंने पार्टिसिपेट किया है। आ, अगर ट्रॉली फट जाती है, हमको रेस्क्यू सिस्टम हमने रखे हुए हैं। रेस्क्यू सिस्टम में हमारे पास सारे इक्विपमेंट रखे हुए हैं, जैसे व्हील चेयर हो गई आपके पास और आ, केबल हो गई है और आ, आपके पास ये हो गई हैं, हमारे पास एक मोटर भी रखी हुई है मैंने इमरजेंसी के लिए, अगर कोई काम नहीं करता है तो मोटर द्वारा भी हम इनको निकाल सकते हैं। आई I T Roorkee द्वारा इसका सेफ रनिंग सर्टिफिकेट दिया जाता है, तो पहले उनके द्वारा निरीक्षण किया जाता है, उसी के उपरांत वो सेफ रनिंग सर्टिफिकेट जारी करती है कि आप इसका संचालन करें। देखिए ट्रॉली बिल्कुल सेफ ट्रॉली है ये, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। आई I T Roorkee एवं प्रशासक द्वारा भी इसको समय समय पर चेक किया जाता है कि अगर ये सही है तो इसी स्थिति में इसे चलाने की अनुमति दी जाती है।
Bureau report, Samvaad three six five. आपकी इस पर क्या राय है, हमें कमेंट कर कर जरूर बताएं। इसके साथ ही आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आप हमें फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर और कू ऐप पर फॉलो भी कर सकते हैं। और संवाद तीन सौ पैंसठ के साथ एक क्लिक में जुड़ने के लिए डाउनलोड कीजिए संवाद तीन सौ पैंसठ ऐप।